हेलो एवरीवन, मेरा नाम है शशांक और आप देख रहे हैं solarclap. रिसेंटली मैंने दो वीडियो बनाई थी। पहली बनाई थी इलेक्ट्रिक स्कूटर बाइंग गाइड के ऊपर, यानी कि इलेक्ट्रिक स्कूटर खरीदते समय कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको ध्यान में रखने होते हैं। उसके बाद दूसरी वीडियो बनाई थी टॉप फाइव इलेक्ट्रिक scooters के ऊपर, जिसमें मैंने ओला के, simple one, Ather, Okinawa, Bajaj Chetak, ये सारे इलेक्ट्रिक scooters आपस में कंपेयर करके आपको दिखाए थे, design के हिसाब से भी, performance के हिसाब से भी, infrastructure के हिसाब से भी, और वो वीडियो भी आप लोगों को काफ़ी पसंद आई। आज इस वीडियो को मैं आगे बढ़ा रहा हूँ। तो ज़्यादातर जितने भी scooters को जब हमने उनको आपस में कंपेयर करा तो दो ब्रांड सबसे ऊपर नजर आए हमें। सबसे पहला आया ओला, उसके बाद Simple Energy. Simple Energy का अपना अलग ही स्टाइल है, उनका जो स्कूटर है उसमें काफ़ी सारे वो फीचर्स प्रोवाइड कर रहे हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको ओला के दोनों electric scooter और Simple Energy का जो एक electric scooter है simple one, इनको आपस में कंपेयर करके और ओवरऑल आपको बताऊंगा कि इनमें से बेस्ट कौन सा रहेगा। इसमें हम design की भी बात करेंगे, price की भी बात करेंगे, फीचर्स की भी बात करेंगे, इसके अलावा हम जो ओवरऑल infrastructure है उसकी भी बात करेंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। Design की अगर मैं बात करूं तो जो अभी मैंने पिछली वीडियो बनाई थी उसमें मैंने आपको design इन सारे scooters का बता दिया था, लेकिन फिर भी आप एक बार फिर देख सकते हैं। ओला के जो electric scooters हैं इनका जो design है वो काफ़ी सिंपल आपको देखने को मिलेगा। मतलब ऐसा कोई स्टाइलिश लुक आपको देखने को नहीं मिलता कि इन्होंने कुछ बढ़िया तरीके से करने की कोशिश करी है, एकदम सिंपल रखा है, ना कोई फालतू का design, ना कोई स्टिकर्स, एकदम सिंपल प्लेन design के साथ ही आपको मिलेगा। वहीं simple one की अगर मैं design की बात करूँ तो यहाँ पर थोड़ा सा स्टाइलिश लुक आपको देखने को मिल जाता है। कलर्स की बात करूं तो ओला का जो एस वन मॉडल है, जो कि एक इनका बेसिक मॉडल है, उसमें आपको पांच कलर ऑप्शंस मिलते हैं, और वहीं पर ओला का जो एस वन प्रो मॉडल है वहां पर आपको दस कलर ऑप्शंस मिलते हैं। simple one आपको अभी फिलहाल चार कलर ऑप्शंस ही प्रोवाइड कर रहा है। वेट की अगर मैं बात करूं तो ओला एस वन का जो वेट है वो है एक सौ इक्कीस किलो, Ola S one pro का जो वेट है वो है एक सौ पच्चीस किलो, वहीं simple one जो electric scooter है उसका वेट है एक सौ दस किलो। तो simple one थोड़ा सा हल्का है ओला के electric scooters के मुकाबले। इसके अलावा Boot Space की अगर मैं बात करूं, यानी कि स्कूटर की डिक्की की मैं बात करूं, तो ओला के जो electric scooters हैं उनमें आपको छत्तीस लीटर की Boot Space मिलती है और simple one में आपको तीस लीटर की Boot Space मिलती है, यानी कि इसकी जो डिक्की है वो थोड़ी सी छोटी है ओला के electric scooters के मुकाबले। बाकी design में आगे बढ़ते हैं तो इसमें आपको टच स्क्रीन मिलती है दोनों ही scooters में, सात इंच की टच स्क्रीन है दोनों ही ओला के और Simple Energy के electric scooters की। एलईडी लाइट्स आपको मिल जाती हैं, इंडिकेटर्स मिल जाती हैं दोनों ही electric scooters में। सिंगल डिस्क ब्रेक आपको मिल जाते हैं फ्रंट में भी और बैक में भी, दोनों टायर्स में आपको डिस्क ब्रेक मिलते हैं। ट्यूबलेस टायर आपको मिलेंगे, एलॉय व्हील्स के साथ मिलेंगे, और इनके अलावा बाकी काफ़ी सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं, लाइक कॉल्स, मैसेजेस, आप अपनी लोकेशन शेयर कर सकते हैं अपनी फैमिली के साथ, स्कूटर ट्रैक कर सकते हैं आप, आपका कहाँ पर है, रिमोटली उसको कंट्रोल कर सकते हैं, नेविगेट कर सकते हैं। उसमें काफ़ी अलर्ट्स आपको मिल जाती हैं, अगर कोई आपका स्कूटर चुराने की कोशिश कर रहा है तो वो अलर्ट आपको मिल जाती है। तो ऐसे काफ़ी सारे फीचर्स हैं। Simple Energy अपने electric scooter में ऑलरेडी काफ़ी सारे फीचर्स प्रोवाइड कर रहे हैं, लेकिन ओला जो अपने electric scooter में फीचर्स प्रोवाइड कर रहे हैं उसकी लिस्ट काफ़ी ज़्यादा है। इसमें आपको दो सबसे बढ़िया फीचर ये भी मिल जाते हैं, जैसे कि इसमें आपको रिवर्स मोड मिल जाता है, यानी कि आपके स्कूटर को आपको पीछे खींचने की जरूरत नहीं है, बस उसे रिवर्स मोड में डालिए, एक्सेलरेट करिए और वो पीछे अपने आप चलना स्टार्ट हो जाएगा। इसके अलावा उसमें हिल मोड आपको मिल जाता है, यानी कि आप पहाड़ पर चढ़ाई कर रहे हैं और अचानक से मान लीजिए जाम लग गया तो वहाँ पर आपको ब्रेक मार के और वहाँ पर पैर टिका के खड़े रहना पड़ेगा और उसमें डर ये भी रहता है कि कहीं आपका इलेक्ट्रिक स्कूटर पीछे खिसकता ना चला जाए, आप गिर ना जाएँ। तो इसमें हिल मोड फीचर आपको मिलता है, तो आप इसमें हिल मोड को ऑन कर सकते हैं। उसके बाद जहाँ पर आपका स्कूटर है वो वहीं के वहीं जाम हो जाएगा, पीछे नहीं खिसकेगा। इसके बाद बात कर लेते हैं performance की। तो performance में सबसे पहले नंबर पर आती है Motor. अब Motor की जानकारी मैं आपको दूं उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं, इससे पहले जो मैंने वीडियो बनाई थी उसमें मेरे को अभी भी याद है, मैंने simple one scooter की जो वॉटेज दिखाई थी Motor की वो सेवन किलो वाट थी। अभी फिलहाल इनकी वेबसाइट पर वो 8.5 किलो वाट दिख रही है और मुझे ऐसा लग रहा था कि हो सकता है कि शायद मैंने गलत इन्फॉर्मेशन दी हो, लेकिन मैंने दूसरे यूट्यूबर्स का चेक करा तो ज़्यादातर यूट्यूबर्स ने सेवन किलो वाट की इन्फॉर्मेशन दी थी Motor के बारे में। लेकिन अभी फिलहाल मैं इनकी वेबसाइट पर देख रहा हूँ, Simple Energy वेबसाइट पर, तो वहाँ पर जो Motor है मुझे 8.5 किलो वाट की नज़र आ रही है। तो अगर मैं Motor कंपेयर करता हूँ सारे electric scooters की, तो ओला के दोनों electric scooter और simple one तीनों की ही Motor 8.5 किलो वाट की है फिलहाल इनकी वेबसाइट पर जो डिटेल्स हैं उनके हिसाब से। Torque की बात करूं तो ओला के जो electric scooter हैं उसमें आपको 58 न्यूटन मीटर का Torque मिलता है और वहीं simple one में आपको 72 न्यूटन मीटर का Torque मिलता है। टॉप स्पीड की अगर मैं बात करूं तो ओला का जो S1 मॉडल है उसमें 90 किलोमीटर पर आवर की आपको टॉप स्पीड मिल जाती है और S1 Pro मॉडल में आपको 115 किलोमीटर पर आवर की स्पीड मिलती है। Simple one की इन दोनों के बीच में लाई करती है 105 किलोमीटर पर आवर, यानी कि simple one की आप कह सकते हैं ओला S1 के मुकाबले ज़्यादा है, लेकिन उनका जो टॉप वेरिएंट है S1 Pro उसके मुकाबले थोड़ी कम है। Zero to forty kilometre per hour ये जो स्पीड है ये कितने सेकंड में अचीव करते हैं, तो ओला का जो S1 मॉडल है वो 3.6 सेकंड में अचीव करता है, S1 Pro मॉडल 3 सेकंड में अचीव करता है और simple one मॉडल 2.95 सेकंड में। तो 3 सेकंड्स के हिसाब से अगर आप कंपेयर करें तो आप देखेंगे कि दोनों ओला के और Simple Energy का electric scooter दोनों ही लगभग सेम टाइम में, यानी कि 3 सेकंड में आप कह सकते हैं अपनी 0 टू 40 किलोमीटर पर आवर की स्पीड को अचीव कर लेते हैं। इसके बाद बात कर लेते हैं Battery की। तो ओला S1 की जो Battery है वो है 2.99 kWh की, Ola S1 Pro की जो Battery है वो है 3.99 kWh की और simple one की जो Battery है वो है 4.8 kWh की, यानी कि ओला की Battery के मुकाबले simple one की जो Battery है वो काफ़ी ज़्यादा है और इस वजह से इसकी Range भी बढ़ जाती है। Range का मतलब होता है कि एक बार आपकी Battery फुल चार्ज हो गई तो आप उसको कितनी दूरी तक चला सकते हैं जब तक वो कंप्लीटली डिस्चार्ज ना हो जाए। तो ऐसे में ओला के जो electric scooters हैं उसमें S1 जो है वो 121 किलोमीटर की Range प्रोवाइड करता है, ऑब्वियसली क्योंकि उसकी Battery सबसे कम थी। S1 Pro आपको 181 किलोमीटर की Range प्रोवाइड करता है और simple one क्योंकि उसकी Battery सबसे ज़्यादा थी तो उसकी Range भी सबसे ज़्यादा हो जाती है, 200 36 किलोमीटर की ये रेंज प्रोवाइड करता है। अब बैटरी चार्जिंग टाइम की अगर मैं बात करूं तो ओला की जो बैटरी है वो छः घंटे में फुल चार्ज हो जाती है अगर आप अपने घर पर नॉर्मल सॉकेट में लगा के चार्ज करते हैं। वहीं अगर आप इसको फास्ट चार्जर में लगाकर चार्ज करेंगे तो लगभग एक घंटे के आसपास में ये फुल चार्ज हो जाती है। और वहीं अगर मैं simple one की बैटरी के चार्जिंग टाइम की बात करूं तो सात घंटे में कहीं आप कह सकते हैं आपके घर पर अगर आप लगाते हैं तो सात घंटे में ये चार्ज हो जाएगी, और अगर आप फास्ट चार्जर में लगाते हैं तो 1.5 आवर्स के अंदर ये चार्ज हो जाती है। तो ऐसे में आप देख सकते हैं अगर आप अपने घर पर ही चार्ज करते हैं तो सारी रात भर आपको इन electric scooters को चार्जिंग में लगाकर छोड़ना पड़ेगा। छः से सात घंटे इनको लगते हैं चार्ज होने के लिए। और अगर आप, आप फास्ट चार्जिंग में लगाकर करते हैं तो आपको ध्यान में रखना होगा कि क्या इनके फास्ट चार्जर्स आपकी सिटी में अवेलेबल हैं, उसके बारे में अभी आगे हम बात करेंगे। बैटरी पोर्टेबिलिटी की अगर मैं बात करूं तो ओला कोई रिमूवेबल बैटरी आपको प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं, उनका ये कॉन्सेप्ट ही नहीं है। उन्होंने सिर्फ एक बैटरी अपने इलेक्ट्रिक स्कूटर में लगा कर दी है जिसको आप चार्ज कर सकते हैं। लेकिन वहीं पर simple one जो है उसमें आपको पोर्टेबल बैटरी मिलती है, यानी कि एक बैटरी आप उसमें लगाकर छोड़ सकते हैं, दूसरी आपकी चार्ज रहेगी। जब आपकी पहली बैटरी डिस्चार्ज हो जाती है तो आप दूसरी वाली को उसमें लगा सकते हैं। और फिलहाल ऐसे दो ही ब्रांड्स हैं जो पोर्टेबल बैटरी के ऊपर फोकस कर रहे हैं, उसमें पहला है simple one और दूसरा है ओकिनावा। बाकी जो दूसरे ब्रांड्स हैं वो पोर्टेबल बैटरी पर फोकस नहीं कर रहे। इनफैक्ट जब ये पूछा गया था ओला और एथर के सीनियर मैनेजमेंट से कि क्या उनका बैटरी पोर्टेबिलिटी को लेकर कोई प्लान है, तो उन्होंने कहा था कि इससे जो बैटरी की लाइफ है वो कम हो जाती है अगर आप पोर्टेबल बैटरी प्रोवाइड करते हैं, इसलिए हमारा फोकस पोर्टेबल बैटरी पर नहीं है। तो यह आगे आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप पोर्टेबल बैटरी के साथ जाना चाहते हैं या नहीं। देखिए फिलहाल मैं आपको यही बताऊंगा क्योंकि इलेक्ट्रिक व्हीकल अभी एकदम ये जो industry है काफ़ी नई है, अभी इसमें काफ़ी फीचर्स नए नए आपको देखने को मिल रहे हैं। और ये जो स्कूटर्स की हम बात कर रहे हैं ये अभी आप कह सकते हैं फर्स्ट जनरेशन है, तो इनमें काफ़ी सारे फीचर्स अभी आपको ऐसे मिलेंगे जहाँ पर चैलेंजेस भी काफ़ी सारे आएंगे। तो अभी हम कुछ नहीं कह सकते कि पोर्टेबल बैटरी से उसकी लाइफ कम हो जाएगी या ज़्यादा हो जाएगी, हम इस बारे में अभी कुछ कमेंट नहीं कर सकते, लेकिन आगे आप अपने हिसाब से डिसीजन लीजिए आप क्या करना चाहते हैं। वारंटी की अगर मैं बात करूं तो ओला ने अभी ऑफिशियली कोई वारंटी अनाउंस नहीं करी अपनी व्हीकल, बैटरी या चार्जर के ऊपर, लेकिन सुनने में आ रहा है कि वो भी लगभग तीन साल के आसपास की वारंटी प्रोवाइड कर सकते हैं। वहीं अगर मैं simple one की बात करूं तो simple one में आपको चाहे व्हीकल हो उनका, बैटरी हो या चार्जर हो, तीनों पर आपको तीन साल की वारंटी मिलती है। Infrastructure की अगर मैं बात करूं तो ओला आपको ऑलरेडी पता है काफ़ी बड़ा ब्रांड है, काफ़ी अच्छे से ये फंडिंग उठा के और उसको इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो इसमें ये होम चार्जिंग फैसिलिटी आपको मिल जाती है। इसके अलावा इनका जो प्लान है वो ये है कि ये 400 सिटीज़ में एक लाख से भी ज़्यादा चार्जिंग स्टेशंस खोलेंगे, जिसमें पहले साल के अंदर ही लगभग 5000 चार्जिंग स्टेशंस ये ओपन कर लेंगे। तो ये लॉन्ग टर्म प्लान है, आप ये नहीं कह सकते कि एक लाख चार्जिंग स्टेशन अभी खुले हुए हैं, ये खोलेंगे, लेकिन इनका प्लान ऐसा कुछ है। इसके अलावा ये होम सर्विसिंग प्रोवाइड कर रहे हैं ऐप के थ्रू, यानी कि आप ऐप से ही होम सर्विसिंग बुक कर सकते हैं। और इनकी एआई सर्विस भी है, जिसके हिसाब से आपके इलेक्ट्रिक स्कूटर में अगर कुछ इशू आता है जो कि आप आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे, तो उस सर्विस के हिसाब से ऑटोमेटिकली अलर्ट आपको मिल जाएगा कि इसको आपके स्कूटर को सर्विसिंग की ज़रूरत है। वहीं अगर मैं simple one के infrastructure की बात करूं तो मैंने आपको बताया इनका जो प्रॉपर फोकस है वो पोर्टेबल बैटरीज के ऊपर है, चार्जिंग स्टेशन के ऊपर अभी फिलहाल नहीं है। इनका जो करंट प्लान है वो है 300 चार्जिंग स्टेशन सेटअप करना। अब फिर ध्यान दीजिए, ये इनका प्लान है 300 चार्जिंग स्टेशन सेटअप करना, ये अभी तक इन्होंने करे नहीं है। और अगर मैं ओला के चार्जिंग स्टेशन के मुकाबले देखूँ तो उनका प्लान एक लाख चार्जिंग स्टेशन का है, इनका 300 चार्जिंग स्टेशन का, जो कि बहुत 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 कम है। तो आप ये देखिए, आप अगर फीचर्स के साथ जाना चाह रहे हैं तो वहाँ पर आप, मैं ये नहीं कह सकता हर फीचर में simple one का जो electric scooter है वो काफ़ी बढ़िया है। ओला भी काफ़ी अच्छे फीचर्स प्रोवाइड कर रहे हैं। रेंज के मामले में simple one थोड़ा ज़्यादा है, लेकिन बाकी दूसरे फीचर्स के मामले में ओला के जो electric scooters हैं वो बेटर हैं। लेकिन जहाँ पर infrastructure की बात आती है वहाँ पर मुझे लगता है simple one दूर दूर तक नहीं है, उसमें ओला के electric scooters ही हैं जो काफ़ी बढ़िया हैं। अब कर लेते हैं मुद्दे की बात। सारी बात हमने कर ली, इनका price कितना बढ़ेगा, कहाँ से बुक कर सकते हैं और डिलीवरी कब मिलेगी। तो price से अगर मैं स्टार्ट करूं तो आपको बता देता हूं, दोनों में ही, चाहे वो ओला का स्कूटर हो चाहे Simple Energy का स्कूटर हो, दोनों में ही आपको फेम टू सब्सिडी मिलती है। और फेम टू सब्सिडी लेने के बाद जो ओला एस वन का price है वो हो जाता है एक लाख रुपए। वहीं एस वन प्रो का जो price है वो है एक लाख तीस हज़ार रुपये। simple one का जो price है फेम टू सब्सिडी के बाद वो है एक लाख दस हज़ार रुपये। तो ये इनका फेम टू सब्सिडी के बाद price है। इसके अलावा स्टेट सब्सिडी अलग अलग होती है और हर स्टेट के हिसाब से अलग अलग होती हैं। फिलहाल अभी की अगर मैं बात करूं तो मैं आपको पहले ही बता देना चाहता हूं कि जो simple one electric scooter है उस पर स्टेट सब्सिडी के ऊपर कोई अभी क्लियरेंस नहीं है कि क्या आपको सब्सिडी मिलेगी या नहीं मिलेगी। ओला की में डेफिनेटली आपको सब्सिडी मिलेगी स्टेट लेवल के ऊपर भी। गुजरात स्टेट की अगर मैं बात करता हूं तो गुजरात स्टेट में अगर आप एस वन मॉडल खरीदते हैं ओला का तो उसका जो price हो जाएगा वो एट्टी थाउजेंड हो जाएगा, यानी कि बीस हज़ार की सब्सिडी आपको मिल जाएगी। और ये हर स्टेट के हिसाब से अलग अलग होती है, लेकिन simple one में कोई स्टेट सब्सिडी की डिटेल्स अभी क्लियर नहीं है। इसके अलावा इनकी बुकिंग में आपको ई एम आई ऑप्शंस भी मिल जाते हैं। और अगर मैं बात करूं कि इनकी डिलीवरी आप किन किन स्टेट्स में ले सकते हैं तो ओला की जो डिलीवरी है वो पैन इंडिया बेसिस पर आपको मिल जाएगी। इनकी बुकिंग भी पैन इंडिया बेसिस पे, डिलीवरी पैन इंडिया बेसिस पे। अगर simple one की मैं बात करूं तो वहां पर जो इनकी बुकिंग है वो आप पैन इंडिया बेसिस से कर सकते हैं, यानी कि किसी भी सिटी से कर सकते हैं। लेकिन जो डिलीवरी है वो फिलहाल अभी आपको थर्टीन स्टेट्स में ही देखने को मिलेगी। उन थर्टीन स्टेट्स के नाम आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। सबसे पहले है कर्नाटका, उसके बाद तमिलनाडु, फिर है आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, केरला, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, दिल्ली, राजस्थान, गोवा, यूपी, गुजरात, पंजाब। तो ये तेरह स्टेट्स हैं जिनमें आपको simple one की डिलीवरी अभी फिलहाल मिलेगी। अगर आप इन स्टेट्स में नहीं है तो अभी फिलहाल आपके लिए ये simple one अवेलेबल नहीं है, आप कह सकते हैं। फिलहाल फ्यूचर में हो जाएगा, मैं कह नहीं सकता, लेकिन अभी अवेलेबल नहीं है। बुकिंग अमाउंट की अगर मैं बात करूं तो ओला के दोनों ही electric scooter आप फोर हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़ में बुक कर सकते हैं और simple one को आप नाइनटीन हंड्रेड फोर्टी सेवन में बुक कर सकते हैं। शुरू में जब मैंने ये price सुना था मैं सोचा था नाइनटीन हंड्रेड फोर्टी सेवन ये कैसा price है, लेकिन बाद में मेरे को समझ में आया इन्होंने दोनों ही ब्रांड ने अपने electric scooters पंद्रह अगस्त को लॉन्च करे थे और पंद्रह अगस्त के हिसाब से इंडिपेंडेंस डे हम मनाते हैं और हमारा देश आज़ाद हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस में, तो इन्होंने इस हिसाब से वो ईयर को अपना जो बुकिंग अमाउंट है उस हिसाब से रखा है। एक जो सबसे बढ़िया बात है दोनों ही ब्रांड्स के लिए वो ये है कि अगर आप फिलहाल आज प्री बुक करते हैं और मान लीजिए फ्यूचर में आप अपना माइंड चेंज कर लेते हैं कि नहीं मुझे बुकिंग नहीं चाहिए, मुझे नहीं चाहिए इलेक्ट्रिक स्कूटर, तो आप कैंसिल कर सकते हैं और आपका कंप्लीट अमाउंट आपको रिफंड मिल जाएगा, जो कि बजाज के केस में हमें देखने को मिला था, ऐसा नहीं था। तो अगर आप बजाज का इलेक्ट्रिक स्कूटर बुक करते हैं तो वहाँ पर आपको कैंसिलेशन चार्ज लगेंगे। दो हज़ार रुपये उनका प्री बुकिंग अमाउंट है और उसमें कैंसिलेशन चार्ज है एक हज़ार रुपये। बाकी इन दोनों ब्रांड्स में ऐसा कुछ नहीं है, आपका कंप्लीट अमाउंट आपको रिफंड हो जाएगा। प्री बुकिंग अमाउंट के बाद एक और छोटा सा अमाउंट है जिसकी मार्केट में या दूसरी वीडियोज़ में अभी आपको डिटेल सुनने को नहीं मिलेंगी क्योंकि प्रॉपर इसके ऊपर इन्फॉर्मेशन नहीं है। लेकिन मैं आपको बता देता हूँ, जो ये इलेक्ट्रिक स्कूटर ब्रांड्स हैं ये आपको एक ऐप प्रोवाइड करेंगे, उस ऐप को यूज़ करने के एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस हैं। काफ़ी सारे ब्रांड्स वो चार्जेस ले रहे हैं। Simple Energy में फिलहाल सुनने में आ रहा है कि उनका ऐप मेंटेनेंस चार्ज ऐसा कोई है नहीं। ओला के ऐप मेंटेनेंस चार्ज की डिटेल्स अभी अवेलेबल नहीं है। तो ये ऐप मेंटेनेंस चार्ज कितना होता है, तो वो दूसरे ब्रांड्स के अगर मैं बताऊं तो लगभग दो तीन हज़ार चार हज़ार का एनुअली ऐप मेंटेनेंस चार्ज ये सब ले रहे हैं। तो आप भी देखिए, जब आप बुक कर रहे होंगे तब अच्छे से ये चीज़ें पता कीजिए। अब डिलीवरी की अगर बात कर लेते हैं तो ओला के जो इलेक्ट्रिक स्कूटर्स हैं वो अक्टूबर 2021 से डिलीवर होने स्टार्ट हो जाएंगे, यानी इसी साल सितंबर में ये वीडियो बन रही है, अगले महीने अक्टूबर से ये जो इलेक्ट्रिक स्कूटर्स हैं ओला के वो डिलीवर होने स्टार्ट हो जाएंगे। और वहीं simple one के लिए आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा, जनवरी 2022 यानी कि अगले साल जनवरी से इनकी जो डिलीवरी है वो स्टार्ट होगी। इसके बाद बात कर लेते हैं डिलीवरी मिलेगी कैसे, तो आपको बता दूं ओला ने डिसाइड किया है कि वो बीच में डीलर्स डिस्ट्रीब्यूटर्स को नहीं रखेंगे, यानी कि वो डायरेक्ट होम डिलीवरी करेंगे। आप बुकिंग कीजिए, जब आपका प्रोडक्ट रेडी हो जाएगा तो डायरेक्ट आपके घर पर आपको डिलीवर हो जाएगा। और साथ ही लोगों का सवाल ये होता है कि ऐसे में फिर हम टेस्ट ड्राइव कहाँ पर करेंगे, कहाँ से और अच्छे से पता कर सकते हैं। तो टेस्ट ड्राइव जो मॉडल्स होते हैं वो भी आपके घर पर अवेलेबल कराएंगे। अभी फिलहाल टेस्ट ड्राइव के बारे में डिटेल्स अवेलेबल नहीं है, जब होंगी तो आप टेस्ट ड्राइव भी बुक कर सकते हैं और आपके घर पर मॉडल आएगा जिसको आप टेस्ट ड्राइव करके देख सकते हैं। Simple Energy की अगर मैं फिजिकल शोरूम की बात करूं तो वो भी अभी फिलहाल अवेलेबल नहीं है, लेकिन इनका प्लान है कि आने वाले टाइम में हर मेट्रोपॉलिटन सिटी में एटलीस्ट एक फिजिकल शोरूम इनका अवेलेबल हो जाएगा। तो ये थी एक और छोटी सी वीडियो जिसमें मैंने दोनों ही ब्रांड्स के जो इलेक्ट्रिक स्कूटर्स हैं वो काफ़ी अच्छे से कंपेयर करके आपको बता दिए। परफॉर्मेंस वाइज जो उनकी मोटर, बैटरी, टॉर्क, ये जो सारी पावर होती है, रेंज, ये सब आपको दिखा दी। डिज़ाइन के हिसाब से कंपेयर कर दिया, प्राइस के हिसाब से कंपेयर कर दिया, बुकिंग की सारी डिटेल्स आपको दे दी। बुकिंग के अगर आपको लिंक्स देखने हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दोनों ही ब्रांड्स की वेबसाइट के लिंक मिल जाएंगे, आप जाकर बुक कर सकते हैं। बाकी कोई और सवाल अगर आपका रह गया हो आप तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा आपके हर एक सवाल का जवाब देने की। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ। और अगर आपको दूसरे ब्रांड्स के कुछ मॉडल्स के बारे में कंपैरिजन चाहिए या अगर आपको ऐसी वीडियोस देखना पसंद है, हमारे चैनल पे हम रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड वीडियोस बनाते रहते हैं, सोलर एनर्जी हो गई, ग्रीन एनर्जी हो गई, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हो गए, तो अगर आपको ऐसी वीडियोस देखना पसंद है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching the video, good bye.